CCA की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
कहाँ पुलिस का देते ही रिजल्ट लीक हो जा रहा है।
पेपर लीक।
वैकेंसी कभी निकल रही है, निकल ही नहीं रही है।
हम्म।
आर्मी का वैकेंसी चार साल हो गया है।
क्यों पसंद है अखिलेश भैया?
भैया जिंदाबाद। बस विकास किए हैं वो।
क्या विकास?
आगे Azamgarh का विकास किए बहुत बहुत सारा विकास किए वो।
हम्म जैसे?
जैसे में कि रोड रोड उन्हीं का then है आज जो हम लोग चल रहे हैं जो जो भी फोर लाइन सिक्स लाइन जो भी बन रहा है ये यादव जी की देन है।
हम्म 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 हम्म
फिर ये जो आए अब आप बाद में आए लोग तो अपना जो नाम बना रहे हैं बात अलग है लेकिन अखिलेश यादव की देन है जो कुछ बना।
हम्म हम्म को लग रहा है क्या चार सौ पार का?
चार सौ पार तो नहीं होगा।
कितना पार होगा?
चार सौ पार नहीं होगा लेकिन होगा कुछ लेकिन Azamgarh से तो हम दो लाख से जीतेंगे। आवारा पशु का दिक्कत है ना सर अभी भी घूम रहे हैं।
हम्म हम्म
अभी भी बहुत सारे घूम रहे हैं खेतियों का जो है सत्यानाश हो जाता है जिस खेत में पड़ते हैं उनका पूरा वाट लग जाता है।
लेकिन इनके अलावा महँगाई इतनी ज़ोर है हम लोगों किसान में खाद है पानी है डीजल है हम लोग परेशान हैं महँगाई से।
अब महँगाई जनता बाटी लइकन के फीस ह कापी ह खाद पानी कभी केहू डेढ़ सौ रुपया किलो दाल खइले रहे सोलह सत्रह रुपया किलो मटर क दाल।
हम्म हम्म। ये योगी सरकार कहती है कि महिलाओं की सुरक्षा हमारी वजह से बहुत बढ़ गई अखिलेश भैया के टाइम पर महिलाओं की सुरक्षा नहीं थी ऐसा था क्या?
कहाँ बढ़ा है? हमारे दिखने में तो कहीं नहीं दिख रहा है।
नहीं दिख रहा आपको।
नहीं।
कुछ सरकारी नौकरियां गांव में लगी हैं?
अरे इतना नौकरी होता तो हमारे गांव में कितने लड़के हैं सब घूम रहे हैं घूमते हैं नहीं ना घूमते सब अपना काम करते हैं।
हम्म।
मेहनत करके पढ़ाई करते हैं रात दिन जाग के और पेपर लीक हो जाता है कितना बुरा लगता है।
CCA में आपका स्वागत है। अब हम अपने चुनावी अपने चुनावी सफ़र के छठवें फेज़ में आ चुके हैं। Azamgarh सीट है, सपा का ये गढ़ रह चुका है। यहाँ से मरहूम मुलायम सिंह यादव जी भी यहाँ पर सपा सांसद यहाँ से रह चुके हैं, अखिलेश जी भी यहाँ से सांसद रह चुके हैं। माना जाता है कि कहीं ना कहीं ये सपा की एक रिजर्व सीट है, लेकिन 2022 के विधानसभा चुनाव में जब अखिलेश जी यहाँ से विधानसभा जीते थे, आ, उनको ये सीट खाली करनी पड़ी और उसके बाद जब उपचुनाव हुआ तो एक बहुत बड़ा उलटफेर अचानक देखने को मिला, जहां पर यहाँ पर दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ बहुत मशहूर एक कलाकार भी हैं, बहुत भोजपुरी फिल्मों में आते हैं, गीतकार भी हैं, भाजपा से वो लड़े थे और वो चुनाव जीत गए थे यहाँ से। बहुत बड़ा एक झटका लगा था। ऐसा क्या हुआ था कि वो चुनाव लड़े थे, ऐसा क्या हुआ था कि वो चुनाव जीते थे? हम अभी छपिया गांव में हैं और यहाँ पर इस बार जो इस बार जो उम्मीदवार हैं सपा से सपा से धर्मेंद्र यादव जी हैं, भाजपा से फिर से दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ और बसपा से बसपा से मसूद अहमद जी।
पता करते हैं कि क्या लोग इस बार, ये मुख्य रूप से जहाँ जिस छपिया गांव में है, मुख्य रूप से यहाँ पर अहीर समाज या yadav समाज के लोग हैं, क्या इस बार भी रुझान पुराना वाला रुझान होने वाला है या जो 22 में हमने अचानक एक उलट फेर देखा था वो फिर से हम देखने वाले हैं? आइए पता करते हैं। जी नमस्कार जी, क्या नाम है सर?
सर सुनील कुमार यादव।
सुनील जी क्या करते हो?
सर अभी तो घर पे ही है।
क्या हुआ, क्या कितना पढ़े हैं?
इंटर तक।
इंटर तक। तो इस बार क्या बॉडी वॉडी बढ़िया है, तुम अपने ये पुलिस वुलिस का नहीं दिए इस बार एंट्री?
कहाँ पुलिस का देते ही रिजल्ट लीक हो जा रहा है।
पेपर लीक
वैकेंसी कभी निकल रही है, निकल ही नहीं रही है।
हम्म।
आर्मी का वैकेंसी चार साल हो गया है, तो कौन देखेगा भाई?
गांव से आर्मी में जाते थे लोग पहले?
बहुत लोग जाते थे।
बहुत लोग जाते थे हम्म।
जी। और अब इस बार यही है चुनाव का माहौल में कि हम लोग शुरू से लेकर आज तक अखिलेश यादव जिंदाबाद।
हम्म। बाईस में क्या हो गया था फिर उपचुनाव में?
बाईस में हम लोग तो वोट दिए थे, हमारा पूरा ये ग्राम सभा नब्बे घर यादव हैं हम लोग।
हाँ।
टोटल हम लोग अखिलेश को ही देते हैं।
तो कौन जिता दिया था निरहुआ को फिर?
अरे Azamgarh बहुत बड़ी है, ये तो है नहीं कि ये छोटा सा गांव <laughs> की वजह से जीत जाएंगे।
हाँ। हाँ।
तो बात यही है।
नहीं बट खबर आई होगी रिश्तेदारों से इधर उधर, निरहुआ को कौन जिता दिया बाईस में?
उसमें तो बहुत लोग कहते हैं कुछ ईवीएम की कमाल है।
अच्छा। हाँ, क्योंकि छोटे ही मार्जिन से जीते थे, ज़्यादा वोट से नहीं जीते थे।
हाँ। हाँ। तो वही ना, तो उसमें ईवीएम का कमाल था।
लेकिन ईवीएम भी दस एक हज़ार ऊपर नीचे कर लेगा ना, यहाँ से तो नेताजी तो लाखों वोटों से जीतते थे।
हाँ।
उसमें क्या हुआ था बाईस में? निरहुआ, अच्छा निरहुआ पर नहीं जाएंगे yadav samaj?
नहीं।
अब बढ़िया कलाकार दिया है भाजपा ने, क्या गाता, राम जी पर भी गाना गाया है वो।
कोई बात नहीं, वो, वो गाने से थोड़ी ना होगा, नाचने गाने वाले नेता सांसद बन जाए तो। हाँ।
हाँ।
दादी से आप पूछिए।
आई दादी जी, दादी जी, दादी ये किसको वोट कर रहे हैं?
हाँ?
किसको वोट करेंगे, चुनाव आ रहा है।
अपने अपने बिरादर में वोट देब।
कौन है बिरादर से? दोनों ही हैं, भाजपा वाला भी तो है बिरादर से।
अखिलेश।
अखिलेश के।
हाँ।
धर्मेंद्र पे साइकिल पर ही चढ़िएगा।
हाँ।
हाँ?
हाँ।
कमल नहीं पसंद आपको दादी?
काहे कुल पसंद है।
हाँ?
कुल पसंद है।
खूब पसंद है। कमल मतलब भाजपा पार्टी मोदी की पसंद नहीं?
काहे काहे वो पसंद नहीं हवा, वो पसंद नहीं हवा।
आप
जेकर नसीब रही उहे लेई।
हम्म हम्म
केतनो केहू कही ना जे हम इतना दिन जियब तो उ जवन लिखल नहीं है भगवान तो उतने दिन जिए के है।
हम्म
तो केतनो केहू कही कि हम बड़ा बरियार हो जाई, वोट हम ही के मिल जा, तो हम मारे जाइब कि हम फलाने के मारब तो वोटवा परी दूसर जेके जीते के रही वही के परी।
हम्म हम्म हम्म।
जेकर नसीबिया तेज रही वही के साहेब पड़ी।
हम्म।
कहे के
तो नसीबिया किसका है इस बार? साइकिल वा का है?
नाही हम का जानी साइकिल कह कि भाजपा कह कि मोदी कह ई हम ना जानत हई जे केकर नसीब है।
हाँ। हाँ।
जब जे उठल ह तो एक ही जानी के नसीबिया तेज रही एक ही जानी ओटवा पइहा।
ठीक है। आप किधर डालिएगा लेकिन ये बताइए, आप इस पर साइकिल पर ही डाल रहे हैं?
अरे अब उहे तो कहत हई कि का जानी साइकिलिया में डारी तो दूसरा ही में पड़ जा जेकर नस हाँ हाँ
ईवीएम मशीन की आप बात कर रही है ना? हाँ, उस पर बहुत लोगों को शक है।
हाँ।
चलिए आइए
अब के सब तो अपने अपने के भाई चला के बन के के त ज जानी उठी हैं त जानी ना ना जीती है एक ही जानी जीती हैं।
चलिए, आप कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं जी। आप अ- अरे भाई साहब, ये तो निरहुआ से भी बड़े कलाकार आ गए हैं जी। क्या नाम हुआ कलाकार साहब?
राम नरेश यादव।
कौन सी फिल्म में एक्टिंग कर रहे हो आजकल?
अभी तो कोई नहीं, बस ट्रेलर देखता हूँ हर पिक्चरों का।
अच्छा, कौन एक्टर पसंद है?
एक्टर में तो रवि किशन है, निरहुआ भी पसंद है।
हम्म। हाँ, तो वोट कहाँ जा रहा है?
वोट तो जाएगा अखिलेश को।
ये क्या बात है यार, निरहुआ कलाकार पसंद है, वोट ज...
वो तो कलाकारी में है, लेकिन वोट तो हमारे सांसद वही हैं अखिलेश यादव।
तो इधर से सांसद अखिलेश जी थोड़ी ना, इधर तो धर्मेंद्र जी लड़ रहे हैं।
धर्मेंद्र जी हैं, लेकिन पहले थे ना अखिलेश जी, इसके पहले वही थे, तो उन्हीं वही चॉइस है अखिलेश।
हाँ हाँ। अच्छा, तो ये बताइए, बाईस में क्या हो गया था? ये काले चश्मे पहन के निरहुआ इतना पसंद आया कि उसको जिता दिए तुम?
नहीं नहीं, हम तो वोट नहीं मारे थे, लेकिन मारे लोग, हम तो अखिलेश को ही पसंद करते हैं बराबर।
अच्छा, क्यों मारे थे लेकिन बाईस में क्यों गए थे उस तरफ, थोड़ा बताइए।
किसके तरफ? हम नहीं गए थे।
निरहुआ की तरफ आप नहीं गए थे?
नहीं, जो गए गए, लेकिन हम लोग का तो फेवरेट वही है बस।
कुछ तो गए गए होंगे ना।
हाँ, अखिलेश भैया जिंदाबाद।
अखिलेश भैया फिर क्यों पसंद है अखिलेश भैया?
बस विकास किए हैं वो, आगे Azamgarh का विकास किए, बहुत बहुत सारा विकास किए वो।
क्या विकास? हम्म जैसे?
जैसे में कि रोड रोड उन्हीं का then है, जो हम लोग चल रहे हैं, जो जो भी फोर लाइन सिक्स लाइन जो भी बन रहा है, ये यादव जी की देन है।
हम्म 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 हम्म
फिर ये जो आए अब आप बाद में आए लोग तो अपना जो नाम बना रहे हैं बात अलग है, लेकिन अखिलेश यादव की देन है जो कुछ बना रोड का।
हम्म हम्म हम्म। तो ये बताइए, इस बार आपको लग रहा है क्योंकि आपके विपक्ष जो है भाजपा, वो नारा दे रहा है 400 पार, आपको लग रहा है क्या 400 पार कर?
जी जी। चार सौ पार तो नहीं होगा, चार सौ पार नहीं होगा, लेकिन होगा कुछ।
कितना पार होगा?
लेकिन Azamgarh से तो हम दो लाख से जीतेंगे।
धर्मेंद्र जी जीते।
हाँ, दो लाख दो लाख वोटों से धर्मेंद्र जीतेंगे।
अरे चलो सीरियसली एक चीज़ बताओ, आप करते क्या हो?
अब काम करता हूँ नासिक में।
कहाँ पे? नासिक में।
हाँ, बिल्डिंग मारता हूँ, बिल्डिंग मारता हूँ, आर्गन बिल्डिंग।
यहाँ? हाँ, अच्छा, यहाँ योगी जी कोई रोज़गार नहीं दिलाए?
यहाँ तो कोई नहीं, बस वही अपना वो किसानों का जो आता है दो हज़ार रुपया, बस वही आ रहा है महीने का, बस वही एक है।
हम्म।
वो तो पीएम का है जो मोदी जी का दे, देन है जो।
इधर आ हाँ तो आ, आवारा पशु की दिक्कत है इधर?
आवारा पशु का दिक्कत है ना सर, अभी भी घूम रहे हैं,
हम्म हम्म।
अभी भी बहुत सारे घूम रहे हैं, खेतियों का जो है सत्यानाश हो जाता है, जिस खेत में पड़ते हैं उनका पूरा वाट लग जाता है।
तो ये जो घर में आपके घर पे जो दो हज़ार रुपये आ रहे हैं उससे भरपाई हो जाता है जो नुकसान?
नहीं नहीं, दो हज़ार से क्या होने वाला चल रहा है, मतलब जैसे बाथरूम दिए थे, लाइटिंग दिए तो बारह कितना बारह हज़ार दिए तो बारह हज़ार में तो लाइटिंग बनने वाला नहीं है, तो कुछ पैसा अपना मिला के दस बारह हज़ार तो बना।
हम्म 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 अच्छा, तो मतलब वो बारह हज़ार से ढंग का लेटरिन नहीं बन पाया।
नहीं, मतलब दिए कुछ सहारा दिए बस यही उनका कुछ सहारा था, कुछ हमने मिलाया तो ढंग का लाइटिंग बना।
तो ये बताओ, आपके महाराष्ट्र में नासिक में हो तुम, उधर का क्या लग रहा है चुनाव का?
उधर भी फिफ्टी फिफ्टी है।
अच्छा, पिछली बार तो बीजेपी स्वीप मार दिया था।
हाँ, बीजेपी किधर था?
पिछली बार बीजेपी शिवसेना महाराष्ट्र में खींच लिया था सारा, इस बार नहीं खींचेगा।
हाँ हाँ हाँ, इस बार नहीं खींचेगा, इस बार जो वहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी है, शिवसेना भी ले मार सकती है बाजी।
हम्म हम्म कौन सी वाली शिवसेना?
हाँ, बीजेपी
अब तो दो दो हो गई।
दो दो हो गई तो बाल ठाकरे वाली।
अच्छा, जो इधर है कांग्रेस के साथ जो अभी।
हाँ हाँ, बाल ठाकरे वाली मारेगी वहाँ पे।
हम्म हम्म ठीक है। वैसे ये बताओ, अहीर समाज से क्या पिछली बार कुछ वोट कटे थे क्या भाजपा के लिए?
कटे थे, कटे थे, कुछ वोट कटे थे, निरहुआ की वजह से कटे थे, वो भी बिरादर था, यादव के नाम पे कुछ वोट वोट जो है कटा था।
हम्म हम्म क्यों? हाँ हाँ, तो क्या इस बार भी कटेगा?
कटेगा, यादव के नाम पे तो कुछ वोट कटेगा ऐसा, लेकिन जो कट्टर समाजवादी है वो तो कतई नहीं देने वाला है बीजेपी को।
तो कितना कटेगा? क्योंकि पिछली बार तो हार ही गए ना बाईस में इस चक्कर में जो कटा था।
हार गए लेकिन थोड़े वोट से हारे थे, करीब करीब पहुंच ही गए थे।
हम्म
और वोट जो है,
गुड्डू जमाली जी भी मुस्लिम वोट ले गए थे थोड़ा।
हाँ वही वही थोड़ा गड़बड़ हो गया, वही मुस्लिम वोट अगर नहीं कटता तो समाजवादी वहाँ से जीत जाती फिर।
हाँ, तो इस बार कट रहा है।
इस बार नहीं कटेगा, इस बार तो जीतना तय है, इस बार जीतेगी।
अच्छा। हम्म अहीर वोट कितना, यादव वोट कितना धर्मेंद्र जी पर आ रहा है, कितना निरहुआ पर जा रहा है?
हम्म, समाजवादी इस बार जीतेगी। निरहुआ पे पाँच दस परसेंट जाएगा, बाकी जो है अस्सी परसेंट लगभग अखिलेश जी पे आएगा।
हम्म और 2022 में कितना गया था निरहुआ पे यादव वोट?
वो उस टाइम पाँच परसेंट गया होगा, पाँच दस परसेंट, इस पर ज़्यादा थोड़ा जाएगा।
ले आओ, इस बार तुम कह रहे हो ज़्यादा जाएगा।
हाँ, थोड़ा रोड वोड बनाया है ना Azamgarh में, इसके वजह से।
अच्छा अच्छा, तो आपको लग रहा है कि लेकिन बाकी मुस्लिम के साथ मिला के निकाल लेंगे सीट।
हाँ हम्म, अब की बार पक्का है, उस बार थोड़ा निरहुआ नहीं जीत पाएगा Azamgarh से।
निरहुआ कौन सा गाना पसंद है निरहुआ का?
<laughs> निरहुआ रिक्शा वाला।
सुना देख।
<laughs>
गागल वागल पहन कर आए हो, काला चश्मा, एक बढ़िया सा गाना नहीं सुनाओगे? हाँ,
अभी तो मार्केट से आ रहा हूँ, थोड़ा वो कीड़े उड़े की वजह से गूगल पाना। हाँ।
नहीं तो गाना सुना दो, अब स्मार्ट लग रहे हो। हाँ
कौन सा गाना है निरहुआ वाला?
हाँ हाँ, रिक्शा वाला।
<laughs> थोड़ा ही शादी नहीं।
चलो वन टू थ्री गो।
निरहुआ रिक्शा वाला।
हाँ,
हाँ, वो कौन कैसे गाना था वो?
चलिए, ये निरहुआ रिक्शा वाले पर नहीं, ये धर्मेंद्र साइकिल वाले पर जाने वाले हैं।
ध्यान तो नहीं आ रहा इस टाइम।
राम राम बाबूजी, क्या नाम हुआ?
मेरा मेरा तो नाम उल्टा पलटा है,
हाँ जी, नाम
नाम सनवारी यादव है।
यादव सलवानी जी क्या करते हैं?
हम खेती करते हैं और क्या करेंगे।
किसानों के लिए कैसे रहे हैं 10 साल मोदी सरकार के?
मोदी सरकार यही देखिए कि राशन दे रहे हैं
हम्म
और ये दो हज़ार रुपये दे रहे हैं, लेकिन इनके अलावा महंगाई इतनी ज़ोर है, हम लोग किसान में खाद है, पानी है, डीजल है, हम लोग परेशान हैं महंगाई से।
हम्म हम्म, खाद का कट्टा भी कम हो गया 50 से 45 किलो।
पैंतालीस हो गया, दाम बढ़ गया।
हम्म दिक्कत बहुत हो रही है।
बहुत दिक्कत हो रही।
तो बताइए इस बार वोट।
किसान भाई वही दो हज़ार रुपया तो मिल रही है, लेकिन और तो सब जगह से इनके शासनकाल में दबता जा रहा है।
हम्म अच्छा, इधर आवारा पशु की दिक्कत है।
हाँ, बहुत दिक्कत है।
हम्म
हम लोग जो अकेला घर का है वो अभी खेत में जो है रात भर जाकर पहरा दे रहा है।
हम्म हम्म तो ये जो 2000 रुपये आपका किसान सम्मान निधि का है, उससे क्या भरपाई हो पाता है?
हाँ। हाँ, वैसे क्या भरपाई, पूरा खेत खा जी हैं तो दो हज़ार रुपया में कितना गल्ला खरीदी।
हम्म हम्म बहुत दिक्कत है मतलब उसका।
हाँ, बहुत दिक्कत है।
तो कहाँ वोट कर रहे हैं?
अरे साहब, वो समय जहाँ हाथ चल जाएगा वहाँ पड़ जाएगा।
अरे यार, कहाँ हाथ चलता है?
अभी क्लियर किया है।
अच्छा, उन्नीस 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 में कहाँ हाथ पड़ा था?
हाँ, दिन पर दिन,
अच्छा, उन्नीस उन्नीस में। अच्छा
दिन पर दिन मनुष्य का जो है मनोबल घटता बढ़ता जाता है।
अच्छा उन
दस लोग जुटेंगे, आज जुटेंगे तो आपस में क्या निष्कर्ष निकलेगा, और उस समय चुनाव के समय में जो जुटेंगे उस समय क्या आपस में राय बात मिलाएंगे, उस समय दिमाग कहाँ चला जाएगा, तो कोई निश्चित नहीं है।
अच्छा बाबूजी, ये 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 बताइए कि उन्नीस में आपका हाथ कहाँ गया था वो?
उन्नीस में ये मैं अखिलेश के
हाँ, अखिलेश पे। तो इस बार सोचना क्यों पड़ रहा है?
हैं सोचना है महंगाई के लेके।
इस बार सोचना क्यों पड़? हाँ, तो फिर महंगाई कौन, अखिलेश लाया मोदी लाया?
इन्हीं के मोदी तो दो बार दस साल हो गया ना।
हाँ, तो वही हम पूछ रहे हैं, तो क्या सोच रहे हैं इस चुनाव में, हाथ कहाँ जाने वाला है आपका?
हाँ, कोई निश्चित अभी नहीं।
चलिए, निश्चित नहीं है, अभी इनका सोचना बाकी है। आइए, कुछ बहनें महिलाएं बैठी हैं,
अपने ना बतावत हैं।
वो बोल बोल दिए हैं, बोल दिए हैं जी। क्या नाम हो बहन जी? अच्छा, आप यहाँ इसी गांव से हैं, छपिया से?
हाँ, हम छपिया से हैं, लेकिन यहाँ के मेहमान हैं।
मेहमान हैं अभी। अच्छा, चलिए।
मेहमान है।
चुप रहें दादी।
अच्छा। क्या नाम हुआ, मैं पूछ सकता हूँ?
हाँ।
हाँ बताइए आपका नाम।
बीना देवी।
बीना जी, क्या आप बताइए 10 साल कैसे रहे हैं मोदी सरकार के?
आ कैसे बताएं कैसे जैसे बीतल उससे बढ़िया बीतल।
हम्म।
अब महंगाई जनता बाटी लइकन के फीस है कापी है खाद पानी कभी केहू डेढ़ सौ रुपया किलो दाल खइले रहे।
हम्म। हम्म।
सोलह सत्रह रुपया किलो मटर का दाल, सत्तर अस्सी रुपया अरहर का दाल, आज डेढ़ सौ रुपया किलो खा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अस्सी रुपया नब्बे रुपया किलो हम लोग मटर का खा रहे हैं।
हम्म।
महंगाई कहाँ जा रहा है?
बहुत महंगाई बढ़ गया।
बहुत महंगाई है।
हम्म। और दिक्कत कितना हो रहा है, मतलब किचन में कितना दिक्कत हो जाता है उसकी वजह से घर के बजट में?
अरे बहुत दिक्कत है, आदमी अकेले कमाने वाला है तो खर्चा पानी कैसे चलेगा?
हम्म।
हाँ।
हम्म। बच्चों की रोजगार लग रहा है, कुछ सरकारी रोजगार लग रहा है गांव में?
नहीं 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 लग रहा है, नहीं नहीं।
नहीं, नहीं लग रहा। अच्छा।
सब then सब काम अखिलेश यादव का है और नाम हो रहा है मोदी योगी का।
हम्म।
कुछ नहीं काम किए हैं।
कोई पसंद नहीं आपको मोदी?
अरे एम्बुलेंस है तो अखिलेश का then है तो इनका नाम हो रहा है मोदी योगी का।
हम्म।
और सौ नंबर है तो नाम नंबर चेंज कर दिए, एक सौ बारह बता दिए तो योगी का then है। योगी का देन कुछ नहीं है, सब अखिलेश भैया का देन है।
तो ये बताइए, ये योगी सरकार कहती है कि महिलाओं की सुरक्षा हमारी वजह से बहुत बढ़ गई, अखिलेश भैया के टाइम पर महिलाओं की सुरक्षा नहीं थी, ऐसा था क्या?
कहाँ बढ़ा है? हमारे दिखने में तो कहीं नहीं दिख रहा है।
नहीं दिख रहा आपको?
नहीं।
हम्म।
दिखाते तो हैं बहुत कुछ मोबाइल में, पर करते कुछ नहीं है।
हम्म। कहाँ वोट कर रहे हैं इस बार?
साइकिल पे।
साइकिल पे। और पिछली बार कहाँ किए थे?
साइकिल पे।
साइकिल पे। आप हमेशा साइकिल पर चलता है।
हमारा कर्तव्य है भैया साइकिल पे, चाहे निकले चाहे निकले ना निकलें वो हम नहीं जानते हैं, लेकिन हमारा वोट हर बार साइकिल पे।
जी। कर्तव्य क्यों? हाँ। हम्म। हम्म।
हाँ।
उधर ही जाइएगा।
हाँ साइकिल पे जाएंगे। साइकिल से बच्चे लोग जाते हैं, साइकिल से हम जाते हैं, तो साइकिल पे नहीं जाएंगे तो कहाँ जाएंगे?
हम्म। हम्म।
हाँ।
तो कल अगर मोटरसाइकिल पर चलेंगे तो फिर?
मोटरसाइकिल किसका चुनाव चिन्ह निशान है?
हाँ।
मोटरसाइकिल में भी तो चक्का लगा है साइकिल का।
अच्छा ठीक है, ये बात भी ठीक है।
हाँ।
चलिए ये बताइए, लेकिन बीच में निरहुआ जीत गया था आपके यहाँ, पूरे देश में सबको झटका लग गया है ना, जैसे वो 440 वोल्ट का करंट लगता है ना, अरे Azamgarh से सपा हार गई, सब पूछ रहे थे ये कैसे हुआ, कैसे हुआ ये?
कैसे हुए?
हाँ।
क्या चीज़?
22 में अखिलेश जी ने तो यहाँ पर इस्तीफा दे दिया था क्योंकि उनको विधानसभा जाना था, फिर उपचुनाव हुआ था, फिर भाजपा जीत गई यहाँ से, तो सब लोग बड़े सोच रहे थे ये कैसे हुआ, भाजपा कैसे जीती?
सब मशीन का करामात है।
मशीन का करामात है, जनता नहीं पलटी थी?
हाँ। जनता भी पलटे थे।
पलटी थी।
हाँ, कुछ जनता पलटे थे, कुछ मतलब सब लोग बोलते हैं कि हम लोग साइकिल पे वोट डालते हैं और चला जाता है कमल के फूल पे।
हम्म। अच्छा चलिए, ये तो आप कह रहे हैं मशीन की गड़बड़ है, लेकिन आप कह रहे हो जनता भी पलटी थी, जनता पलटी क्यों पलटी थी लेकिन?
हाँ, जनता भी पलटी। हमको नहीं मालूम है क्यों पलटी।
मतलब मोदी जी के वादे अच्छे लग गए, क्या हुआ था?
अरे हम तो बहुत कुछ बोलते हैं पर करके दिखाते नहीं हैं। वो भाषण तो बहुत कुछ देते हैं, बहुत कुछ कहते हैं, वही सुन के जनता भग गई।
हम्म। हम्म। भग गई उसमें। तो अब अब लग रहा है कि फिर से उनके वादे सुन के जाएगी?
हाँ। नहीं नहीं।
नहीं, आइए कुछ और लोगों से बात करते हैं।
कौन सा? हाँ सर, हाँ जी, क्या नाम है?
अजय यादव।
अजय, क्या करते हो?
कुछ नहीं, बस घर पे हैं, पढ़ाई वढ़ाई करके बैठे हैं।
कितना पढ़ लियो?
ग्रेजुएशन किए हैं।
ग्रेजुएशन कर लियो?
हाँ।
तो फिर क्यों काम नहीं लग रहा?
नहीं, कहाँ नौकरी हम लोगों के लिए रखी है, कितना काम लगेगा।
और मोदी जी कह रहा था मैं साल का दो करोड़ रोजगार दूंगा।
हाँ दिए हैं, पूरा गांव खर्चा गया, पूरा गांव नौकरी कर रहा है एकदम।
अच्छा, तो पकौड़े तल लो फिर, वो तो कह रहे थे पकौड़े तल लेते हैं मेरे।
हाँ यही बताएंगे ना, चाय चाय पकौड़ी करो और क्या करोगे।
हाँ अच्छा, काम वाम कुछ वैसे कुछ सरकारी नौकरियां गांव में लगी हैं?
अरे इतना नौकरी होता तो हमारे गांव में कितने लड़के हैं, सब घूम रहे हैं, घूमते हैं नहीं ना घूमते, सब अपना काम करते।
हम्म। अच्छा, आखिरी बार सरकारी नौकरियां यहाँ छपिया में कब लगी थी?
आखिरी बात तो हम लोगों के होश में लगी नहीं किसी को सरकारी नौकरी, सब तो यही कर रहे हैं।
हम्म हम्म मतलब पहला सरकारों में ही लगा था लोग।
सब हाँ सब पहले की नौकरी है, अब की नए में कोई नहीं हुआ सरकारी।
हम्म अच्छा ये बता, सुन, ये अभी जो पुलिस की वैकेंसी के लिए देश भर से, मतलब यूपी भर से लड़के गए थे, लड़कियां भी उसका एग्ज़ाम देने, पेपर लीक हो गया था, गांव से भी लोगों ने दिया था पेपर।
जी। हम्म। हाँ हमारे गांव से दस पंद्रह लड़के दिए थे, लड़कियां भी दिए थे, सब लीक हो गया तो अब क्या करेंगे उसके लिए।
हम्म
जब मैं मेहनत करके पढ़ाई करते हैं रात दिन जाग के और पेपर लीक हो जाता है, कितना बुरा लगता है।
हम्म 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 तो अच्छा ये बताओ, सच सच बताना, ये मत कह देना कि मैं तो यहाँ अहीर वोट है तो वहाँ ही जाता है। उन्नीस में कहाँ वोट किए थे?
उन्नीस में हम वोट ही नहीं किए थे, एक ही बार वोट किए हैं अब से।
कब?
एक बार किए थे, वो भी साइकिल पे मार थे, अब की बार भी वोट करेंगे साइकिल पे मारेंगे।
साइकिल पे ही मारेंगे।
हाँ।
अच्छा ये बताओ, तुम गांव से भी निकलते होगे, तुम्हारे दोस्त हर जगह होंगे, Azamgarh में तो होंगे ही, बड़ा ज़िला है पर फिर भी दोस्त तो होंगे बाकी जगह भी।
हाँ। हम्म हम्म। हाँ हाँ।
तो ये बताओ कि फिर बाकी लोग जैसे खास करके अहीर समाज के, yadav samaj के, क्या सोच रहे हैं इस बार?
जी। क्या सोच रहे हैं, सोच रहे हैं कि, कि अब की बार सपा को आने दिया जाए।
निरहुआ कैसे जीत गया बाईस में? यहाँ तो हम सुनते थे कि ये तो सीट रिजर्व्ड है सपा के लिए, बाईस में क्या हो गया था?
होता है होता है, कभी कभी होता है। जब अपने अखिलेश भैया हट गए सीट से तो निरहुआ जी जीत गए।
हाँ अच्छा, तो इस बार भी तो नहीं है लेकिन अखिलेश भैया,
नहीं है तो अपने साथ के खड़े किए हैं ना किसी को।
धर्मेंद्र जी को वोट जा रहा है उधर।
हाँ किए हैं खड़े। हाँ वो तो उन्हीं को उड़ जाएगा, धर्मेंद्र जी को।
ठीक। हम अभी छपिया गांव में हैं, जैसे पहले बोला कि ये मुख्य रूप से yadav समाज का गांव है। कई लोगों से बातचीत हुई, ज़्यादातर लोग कह रहे हैं कि हम हमेशा यहाँ पर साइकिल के साथ ही रहे हैं, इस बार भी साइकिल के साथ जाएंगे। ये भी कहना है कि 22 के चुनाव में जो हुआ उपचुनाव में वो इस बार नहीं दोहराने वाला है। आपको ये भी बता दें, अगर आप लोग सोच रहे हैं कि 22 के चुनाव में एक्चुअली ये थोड़ा सा फेरबदल होने का कारण ये भी था कि बसपा की तरफ से एक बहुत बहुत मशहूर मुस्लिम यहाँ के नेता हैं गुड्डू जमाली जी, सही कह रहा हूँ मैं?
जी।
गुड्डू जमाली साहब, उनको मिला था यहाँ से टिकट, और उधर भी काफ़ी मुस्लिम वोट उनकी तरफ गए थे, लेकिन गुड्डू जमाली साहब अब सपा से जुड़ चुके हैं, वहीं से एक एमएलसी हैं, तो वो संभावनाएं भी इस बार थोड़ी सी कम लग रही हैं, थोड़ी नहीं काफ़ी कम लग रही हैं कि वो वोट स्प्लिट हो जाएगा। yadav समाज कह रहा है कि हम हमेशा उन्हीं के साथ थे, साइकिल के साथ थे और इस बार भी उधर ही जाने वाले हैं। खैर, क्या होगा, क्या निरहुआ जी के चार्म्स जीत पाएंगे फिर से, या फिर इस बार वो जो एक बार जो एक बार बीच में रुझान बदला था वो बस एक एक्सेप्शन होगा, ना कि यहाँ का रूल। ये तो हम चार जून को ही जान पाएंगे। जुड़े रहे CCA के साथ। धन्यवाद।